ओ पाजी, तुम कौन से जानवर हो जिसकी लोग इतने फोटो सोटो खींच रहे हैं?
तुम मुझे नहीं जानते हो, मैं हूँ ऑटर।
ओ पाजी, समझ गया, तुम एक कुत्ता हो।
नहीं।
तो क्या तुम एक बिल्ली हो?
नहीं नहीं।
अच्छा, तो तुम एक चूहे होगे।
पाजी इधर आना जरा, तुमसे कुछ बात करनी है साइड में। मुझे पता है कि तुम लोगों में से 99% लोगों को मेरे बारे में पता नहीं होगा। कोई बात नहीं, आयुष भैया तुम्हें इस चैप्टर में मेरे बारे में बहुत कुछ बताएंगे।
तो आज हम लोग पढ़ने वाले हैं तुम्हारी फर्स्ट फ्लाइट बुक का चैप्टर नंबर 8, जिसका नाम है mijbil the otter and इसे लिखने का कष्ट किया है गैविन मैक्सवेल ने। सो, इस वीडियो का एक सीक्रेट बताऊं तुम लोगों को, किसी को बताना मत। इस वीडियो के एंड में मैं तुम लोगों को इस चैप्टर से बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस दूंगा जो तुम्हारे एग्जाम्स में भी आ सकते हैं, इसलिए वीडियो को पूरा एंड तक जरूर देखना। सो, अब आराम से चुकमुको बैठो एंड आज के एनिमेटेड वीडियो का मजा लो। चलो आज की वीडियो को शुरू करते हैं। हेलो दोस्तों, मैं हूँ गेविन मैक्सवेल। मैं इस चैप्टर का सबसे मेन कैरेक्टर हूँ एंड साथ ही ऑथर भी हूँ। एंड मैं तुम लोगों को ये जो कहानी सुनाऊंगा ना, ये मेरे लाइफ से होगा। तो हमारे ऑथर गैविन मैक्सवेल स्कॉटलैंड के वेस्ट हाईलैंड में रहते थे, जिसे केमेसफर्ना के नाम से जाना जाता है। गेविन मैक्सवेल अपने एक pet dog के साथ रहते थे जिसका नाम जॉनी था एंड वो उसे बहुत ज़्यादा प्यार करते थे। एक दिन जॉनी की डेथ हो जाती है। मैक्सवेल एक नए डॉग को पालने के बारे में सोचकर ही बहुत उदास हो जाया करते थे, लेकिन बिना पेट के वो बहुत लोनली फील करने लगे थे। तो आखिर क्या जो हमारे ऑथर है वो नया पेट पालेंगे एंड नया पेट भी पालेंगे तो वो कौन सा पेट होगा एंड कैसे वो पेट को पालेंगे, यही हम लोग इस चैप्टर में पढ़ेंगे। तो अब चलो लाइन बाय लाइन एक्सप्लेनेशन को शुरू करते हैं। ये जो चैप्टर है चार पार्ट्स में डिवाइडेड है। पहला पार्ट को हम लोग शुरू करेंगे। ऑथर इस चैप्टर को बोलते हुए स्टार्ट करते हैं कि 1956 के अर्ली न्यू ईयर में जब मैं साउदर्न इराक में ट्रैवल कर रहा था, तभी मैंने ये डिसाइड किया कि मैं एक ऑटर को पालूंगा, क्योंकि जहां मैं रहता था केमेसफर्ना में वो एक ऑटर को रखने के लिए परफेक्ट प्लेस था, क्योंकि वहां पे बहुत सारे वाटर बॉडीज थे और ऑटर्स को मेनली पानी से बहुत प्यार होता है। तो देखो ऑटर्स आखिर किस टाइप के एनिमल है वो जानते हैं थोड़ा सा। ऑटर्स एक कार्निवोरस मैमल होते हैं जिनकी फेवरेट डिश खाने की मछली होती है एंड तुम लोग ऑटर की फोटो अपने स्क्रीन पे देख सकते हो, कुछ इस टाइप का एनिमल ऑटर है। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। तो जब ये बात मैक्सवेल अपने फ्रेंड को बताते हैं तो वो बहुत ही कैजुअली रिप्लाई करता है, एक ऑटर तुम्हें टिग्रिस मार्सेस पे इजीली मिल जाएगा एंड वो वहाँ पे मॉस्किटोज के जैसे कॉमन है एंड अरब के लोग उन्हें पालते हैं। अब आगे हमें चैप्टर में बताया जा रहा कि ऑथर और उनके फ्रेंड बसरा जा रहे होते एक इम्पॉर्टेंट मेल को कलेक्ट करने जो यूरोप से आने वाला था। वहाँ कंसुलेट जनरल के ऑफिस में उनके फ्रेंड का मेल आ गया था, बट उनका मेल यानी कि ऑथर का मेल नहीं पहुंचा था वहाँ पे, इसलिए ऑथर वहीं रुक जाते हैं एंड उनके फ्रेंड वापस लौट जाते हैं। अब कुछ दिन जो ऑथर है वो बसरा ही में रुकते हैं एंड अब पाँच दिन बाद मैक्सवेल का मेल आ जाता है। फाइनली वो मेल लेकर बेडरूम की तरफ चले जाते हैं ताकि वो आराम से उस मेल को पढ़ सके। जैसे ही वो रूम की तरफ जा रहे होते हैं, अब वो वहां देखते हैं कि दो अरब के लोग फ्लोर में बैठे थे एक बैग मतलब एक बोरे के साथ, और उस बोरे में बहुत ज़्यादा मूवमेंट हो रहा था। अब वो मैक्सवेल को एक नोट देते हैं जो कि उनके फ्रेंड ने लिखा था। उसमें लिखा था कि हेयर इज योर ऑटर। यार दोस्त हो तो ऐसे देख रहे हो ना, गेविन मैक्सवेल के फ्रेंड ने तो सीधा एक ऑटर गिफ्ट कर दिया उन्हें। यार तुम लोग भी तो मेरे दोस्त के जैसे ही हो, तो एक बात बताओ, अगर तुम सभी मिलके हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लोगे देन चैनल कुछ ही टाइम में कितना बड़ा हो जाएगा, इमेजिन करो। तो यार सब्सक्राइब करो एंड वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों से शेयर करो। चलो आगे बढ़ते हैं एंड पार्ट टू को शुरू करते हैं। उस बोरे के खुलने के साथ ही गेविन मैक्सवेल के लाइफ का एक न्यू फेज शुरू हो गया था। अब वो ऑटर उस सैक मतलब उस बोरे से बाहर निकलता है। वो एक छोटा सा ड्रैगन के जैसा दिख रहा था। उस ऑटर के हेड से लेकर टिप ऑफ द टेल तक सिमेट्रिकल पॉइंटेड स्केल्स थे जो कि मड से भरे हुए थे, यानी कि मड से लिपटा हुआ था पूरा ऑटर। अब ऑथर कहते हैं कि मुझे उस ऑटर के रियल कलर को देखने के लिए एक महीना लग जाता है। ऑथर इस ऑटर को मिजबिल नाम दे देते हैं। पहले के टाइम में जो जूलॉजिस्ट थे उन्हें ऑटर की स्पीसीज के बारे में ज़्यादा कुछ पता नहीं था। फिर उन्होंने धीरे-धीरे उस स्पीसीज के बारे में जाना एंड उनका नाम दिया लूथरोगाले पर्सपिसिलाटा एंड ये उसका साइंटिफिक नेम था, लेकिन ऑथर उसे प्यार से मिज कह के पुकारा करते थे। पहले 24 घंटे तक मिजबिल ना ही हॉस्टाइल मतलब अनफ्रेंडली था, ना ही फ्रेंडली था। वो बेड से जितना दूर हो सके उतना दूर जाकर सो जाता है। सेकेंड नाइट मिजबिल मैक्सवेल के बेड पर आकर उनके पैरों के पास सो जाता है और वो तब तक नहीं उठता है जब तक मॉर्निंग में सर्वेंट्स टी लेकर नहीं आते थे। अब मिजबिल अपने सराउंडिंग्स में इंटरेस्ट दिखाना शुरू कर देता है। ऑथर मिजबिल के लिए एक बेल्ट बनाते हैं और फिर उसे बाथरूम ले जाते हैं। मिजबिल बाथरूम में पानी को देखकर बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हो जाता है क्योंकि ऑटर्स मेनली पानी के एरिया में ही रहते हैं, इसलिए वो पानी में रोल करने लगता है और बहुत एंजॉय करता है। दो दिन बाद से ही मिजबिल बेडरूम से भाग जाया करता था। जैसे ही मैक्सवेल बेडरूम में आते हैं तो मैक्सवेल ऑटर को बाथरूम की तरफ जाते हुए देखते हैं और वो जब बाथरूम में जाते हैं तो वो देखते हैं कि मिजबिल बाथटब के अंदर जो क्रोमियम टैप है उसे खोलने की कोशिश कर रहा होता है। अब मैक्सवेल ये देखकर अमेज्ड हो जाते हैं कि ऑटर उस टैप को थोड़ा सा खोल लेता है और फिर थोड़ा पानी गिरना शुरू हो जाता है। कुछ और कोशिशों के बाद वो पूरा टैप भी खोल लेता है और पानी फुल फ्लो में बहना शुरू हो जाता है उस टैप से। बहुत ही जल्द मिजबिल मैक्सवेल को हर जगह फॉलो करने लगा और मैक्सवेल भी उसे जब भी उसके नाम से बुलाते थे तो वो तुरंत ही आ जाया करता था। वो अपना पूरा दिन बॉल के साथ खेलने में बिता दिया करता था। मार्बल मिजबिल का फेवरेट टॉय था। अब चलो थर्ड पार्ट पे एंटर करेंगे, जहां हम लोग देखेंगे कि जो ऑथर है उन्हें कौन सी परेशानी होती है मिजबिल से। बसरा में उनका दिन पीसफुली बीत रहा होता है, यानी कि ऑटर का यानी मिजबिल का एंड मैक्सवेल का अच्छे से दिन बीत रहा होता है। लेकिन ऑथर को इस बात की चिंता थी कि आखिर वो मिजबिल को इंग्लैंड और केमिस्फर्ना कैसे ले जाएंगे। लंदन के ब्रिटिश एयरलाइन में एनिमल्स को प्लेन में ले जाना अलाउड नहीं था। मैक्सवेल दूसरी एयरलाइन में पहली फ्लाइट पेरिस की बुक करते हैं और फिर पेरिस से लंदन की फ्लाइट बुक करते हैं। उस फ्लाइट के कुछ रूल्स थे, जैसे मिजबिल को एक बॉक्स में बंद करके रखना होगा जो 18 इंच से बड़ा नहीं होना चाहिए और बॉक्स को फीट के पास ही रखना होगा। अब मैक्सवेल एक बॉक्स बनाते हैं और मिजबिल को एक घंटे पहले ही उस बॉक्स में डाल देते हैं ताकि मिजबिल उस बॉक्स से यूज टू हो जाए। वो मिजबिल को बॉक्स में डालकर मील के लिए चले जाते हैं। अब वो मील करके आते हैं तो वो एक बहुत ही शॉकिंग सीन देखते हैं। जो बॉक्स था जिसमें मिजबिल को उन्होंने रखा था उस बॉक्स के होल से ब्लड निकल रहा था। मैक्सवेल तुरंत ही बॉक्स को खोलते हैं और देखते हैं कि मिजबिल ने इतना मूवमेंट किया था बॉक्स के अंदर जिसकी वजह से मिजबिल के बॉडी से खून निकलने लगा था। मिजबिल बॉक्स से निकलकर ऑथर के पैरों को पकड़ लेता है एंड वहां जाके गिर जाता है। अब फ्लाइट का टाइम होने वाला था, फ्लाइट में 10 मिनट बचे थे। मैक्सवेल फिर मिजबिल को तुरंत ही बॉक्स में डालते हैं और कार में बैठकर यानी कि टैक्सी में बैठकर एयरपोर्ट के लिए निकल पड़ते हैं। कुछ ही देर में वो एयरपोर्ट पहुंचते हैं और एरोप्लेन में बैठ जाते हैं। लकीली उनका सीट सबसे आगे था। वो अब एयर होस्टेस को बुलाते हैं और फिश के टुकड़े को कूल प्लेस में स्टोर करने के लिए दे देते हैं जो उन्होंने मिजबिल के लिए लाया था। मैक्सवेल अब सारी इंसिडेंट जो आधे घंटे पहले मिजबिल के साथ हुआ था वो एयर होस्टेस को बता देते हैं ताकि आगे कोई भी प्रॉब्लम हो तो वो उनकी हेल्प कर दे।
मैक्सवेल कहते हैं कि एयर होस्टेस बहुत ही ज़्यादा काइंड थी और वो मिजबिल को उनके नी पर रखने का एडवाइस भी देती है। अब कुछ ऐसा होता है जिसके लिए मैक्सवेल बिल्कुल भी प्रिपेयर्ड नहीं थे। मिजबिल अब अचानक से ही बॉक्स से निकल जाता है और फ्लाइट में यानी कि एयरक्राफ्ट में गायब हो जाता है। फ्लाइट में अचानक ही चिल्लाने की आवाज़ आने लगती है। एक वुमेन जोर से चिल्लाती है,
A rat, a rat.
Author Mijbil को एक वाइट टर्बेंट इंडियन के पैरों के पास देखते हैं, यानी कि एक सरदार के पैरों के पास देखते हैं एंड फिर वो उठने ही वाले होते हैं कि एयर होस्टेस उनके पास आती है, एक स्माइल पास करती है और बोलती है,
मैं ऑटर को आपके पास ले आऊंगी, आप बैठे रहिए।
मैक्सवेल मिजबिल को बैठे हुए ही इधर उधर ढूंढने की कोशिश करते हैं। अब अचानक वो अपने पैरों के पास मिजबिल को फील करते हैं। मिजबिल मैक्सवेल के पास खुद ही वापस आ जाता है। एंड यहाँ था हमारा पार्ट थ्री। अब हम लोग पार्ट फोर में एंटर करेंगे। उससे पहले यार तुम लोगों ने सब्सक्राइब किया चैनल को कि नहीं, एंड साथ ही में मुझे बताओ कि अभी तक तुम लोगों ने मुझे Instagram में फॉलो किया है कि नहीं। अगर Instagram चलाते हो देन फॉलो कर लेना, लिंक डिस्क्रिप्शन में गिवन है। चलो आगे बढ़ते हैं। अब मिजबिल और मैक्सवेल एक महीने तक लंदन में ही रहते हैं। मिजबिल अलग-अलग चीज़ों से दिन भर खेलते रहता था, जैसे कि ping pong ball, marbles, rubber, fruit etcetera. घर के बाहर मैक्सवेल मिजबिल को एक डॉग के जैसे एक्सरसाइज करवाया करते थे। अब मैक्सवेल कहते हैं कि मुझे नहीं लगता कि किसी भी लंदन के आदमी को पता होगा कि आखिर ऑटर कौन सा जानवर है। मिजबिल को देखकर लोग अलग-अलग गेसेस करते थे, उससे मैं बहुत ज़्यादा सरप्राइज्ड हो जाता था। कुछ लोग कहते थे कि क्या ये जानवर एक बेबी सील है, कुछ कहते क्या ये एक स्क्विरल है, एक आदमी कहता है कि क्या ये एक वॉलरस है, और ये सुनकर मैं बहुत ज़्यादा हंसने लगता था। ऑथर जब मिजबिल को लेकर एक डॉग शो में जाते हैं तो उसके बाहर कोई कहता कि ये एक हिप्पो है, कोई कहता कि ये एक बियर कब है, कोई लेपर्ड कहता, और एक बंदा इसे ब्रोंटोसॉरस से कंपेयर कर देता है। क्या यार, कैसे कैसे आदमी लोग होते हैं, ब्रोंटोसॉरस से कंपेयर कर दिया। चलो अब आगे हम लोग पढ़ते हैं कि क्या होता है। अब एट द एंड एक लेबर जो एक होल डिग कर रहा था वो उन्हें यानी कि मैक्सवेल और मिजबिल को बहुत ही ध्यान से देखने लगता है और अचानक पूछता है, हे मिस्टर, आखिर वो चीज तुम्हारे साथ क्या है? सो गाइज, इसी के साथ आज का हमारा ये पूरा चैप्टर कंप्लीट होता है। अब तुम्हारी स्क्रीन में जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस दिख रहा है ये काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है। अगर इसके आंसर चाहिए होगा देन Telegram Group ज्वाइन कर लेना, लिंक डिस्क्रिप्शन में गिवन है। साथ ही Instagram में भी फॉलो कर लेना अगर Instagram चलाते होगे तो। चलो मिलते हैं किसी और वीडियो में। Thanks for watching the video.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust.